वहीं राईपور में मुक्य सचीव ने कलेक्टेस को निर्देश दिये हैं। लॉकडाउन लगाने का इस्थानिय हालाद पर नेडेश दिये है। मुक्य सचीव ने वीडियो कॉन्फरेंशिंग के जरी निर्देश दिये हैं। मुखे सचीव ने वीडियो कॉन्फरेंसिंग में निर्देश जारी किये तो ये सीम भूपेश बगेल ने ट्वीट कर अपडेट जारी किया था कोरोना संक्रमन के प्रसार की रोक्थाम के लिए इस्थानी परिस्थितियों के अनुसार लॉक्डाउन के संबंद में निर्दे लेने के लिए कलेक्टरों को निर्देश निर्देशित किया गया है वहीं 36 गड़ में कोरोना वाइरस म्यूटेट होकर आया है आपको बता दे अब तक पांच नमूनों में कोरोना के नए वेरियंट की पुष्की हुई है नया वेरियंट शरीर के इम्यून सिस्टम को कमजोर करने में सक्षम है नया वेरियंट को N440 नाम दिया गया है 36 गड़ के स्वास्तमंत्री टीए सिंदेव का भी बयान इसको लिकर सामने आया केंद स्रकार ने पिछले दिनों 36 गड़ के पांच नमूनों में नए वेरियंट की रिपोर्ट दिती प्रदेश में अब तक ब्रिटिश या साथ आफ्रिकन वेरियंट सामने नहीं आया है नहीं ब्रजीलियन वेरियंट का एक भी मामला सामने आया है लेकिन 36 गड़ में कोरोना वाइरस म्यूटेट होकर सामने आया है